Good afternoon everyone. मेरा नाम नवीन यादव है और आज का जो हमारा पॉलिटिकल लेक्चर है वो PARLIAMENTARY COMMITTEES के ऊपर है। काफ़ी टाइम से ये कमिटीज़ न्यूज़ में है क्योंकि मार्च अप्रैल के बाद से लॉकडाउन प्लस फिजिकल डिस्टेंसिंग के रूल्स, उसकी वजह से इन कमिटीज़ के मीटिंग्स पॉसिबल नहीं हो पा रही हैं पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स में। तो काफ़ी डिबेट हुई, डिस्कशंस हुई कि इन कमिटीज़ की वर्चुअल मीटिंग होनी चाहिए कि नहीं हो पाई। ये जो हमारा टॉपिक है PARLIAMENTARY COMMITTEES का, ये prelims cum mains point of view से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और एज ऑफ जैसे हम डिस्कस करेंगे वैसे हम देखेंगे कि काफ़ी क्वेश्चन जो है प्रीलिम्स में पहले भी यूपीएससी इस टॉपिक से पूछ चुकी है। और उसी तरीके से जब हम एनालाइज करेंगे इन कमिटीज़ की वर्किंग को, कंपोजिशन को, इवेल्युएट करेंगे इनकी वर्किंग को और कंक्लूड करेंगे, तो वो आपको बेनिफिशियल होगा मेंस के पर्सपेक्टिव से भी। तो इस टॉपिक को हम दोनों के पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे। ये जो आज की वीडियो है PARLIAMENTARY COMMITTEES के ऊपर, ये मैं बाईलिंगुअल शूट करूँगा, तो ये हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में है, मिक्स रहेगी, ताकि Hindi medium plus English medium दोनों को थोड़ा बेनिफिट मिले इससे। और ये जो हम कंटेंट यहाँ पर स्लाइड्स हैं, ये अभी नोट डाउन करने के लिए नहीं है, सिर्फ अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है टॉपिक को इस टाइम। स्लाइड्स मैं आपको लिंक के थ्रू अवेलेबल करा दूँगा, तो टॉपिक को अंडरस्टैंड करो, उसके बाद कंटेंट आपको पीडीएफ में मिल जाएगा बाद में। तो स्टार्ट करते हैं PARLIAMENTARY COMMITTEES। मैं टॉपिक को इंट्रोडक्शन, फिर उसके बाद इनकी कितनी टाइप की कमिटीज़ हैं, उनकी क्या कंपोजिशन है, working and evaluation plus conclusion पे क्लास को हम एंड करेंगे। तो अगर मैं PARLIAMENTARY COMMITTEES की बात करता हूं तो इंडिया में एक पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, जो कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमने ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से उसको हमने बोरो किया है। और पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की एक खासियत यह होती है कि यहाँ पर अकाउंटेबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। अकाउंटेबिलिटी कैसे कि एग्जीक्यूटिव अपनी वर्किंग के लिए लेजिस्लेचर की तरफ अकाउंटेबल होता है, यानी कि एग्जीक्यूटिव जब तक ही पावर में रहेगा जब तक वो लेजिस्लेचर में मेजोरिटी इंजॉय करता है, यानी कि union council of minister they will remain in power as long as they enjoy the majority in the parliament. Second thing कि इंडिया की जो पार्लियामेंट की जब हम बात करते हैं तो parliament includes the president as well as the Lok Sabha and the Rajya Sabha. कोई भी बिल लोकसभा और राज्यसभा दोनों पास करने के बाद वो प्रेसिडेंशियल एसेंट के लिए जाता है, और जब तक एसेंट नहीं मिलता वो बिल से एक्ट नहीं बनता है। इसीलिए president is an integral part of parliament.
वहीं तीसरी तरफ parliament as a body is a supreme legislative body under the Indian constitution. खास चीज क्या है कि ये लेजिस्लेशन के अलावा इसके काफ़ी और फंक्शंस भी हैं। वो पार्लियामेंट का जो चैप्टर हम करेंगे यूनियन पार्लियामेंट के अंदर, तो उसके अंदर काफ़ी डिटेल से डिस्कस करेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो कमिटीज़ का है, तो थोड़ा ओवरव्यू लेके और कमिटीज़ के ऊपर मूव ऑन कर जाएंगे। तो एक तो लेजिस्लेटिव फंक्शन है कि लॉ मेकिंग का, दूसरा जो फंक्शन है वो एग्जीक्यूटिव है कि एग्जीक्यूटिव को अकाउंटेबिलिटी कैसे इंश्योर करें। एग्जीक्यूटिव यानी कि यूनियन एग्जीक्यूटिव के अंदर president plus vice president, prime minister plus union council of ministers, इनकी अकाउंटेबिलिटी इंश्योर करनी है तो वो ये पार्लियामेंट इंश्योर करती है। और उससे काफ़ी सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं, जैसे कि जीरो आवर के थ्रू, क्वेश्चन आवर के थ्रू, अर्जेंटमेंट मोशन है, ये सारी डिवाइसेस हम डिस्कस करेंगे जब पार्लियामेंट का एज ए टॉपिक जो है एमपीज डिस्कस कर रेज करते हैं और मिनिस्टर्स यूजुअली उसको रिप्लाई करते हैं।
दूसरा क्वेश्चन आवर्स में क्वेश्चन हम
अब फाइनेंशियल, फाइनेंशियल जो पावर है पार्लियामेंट की, उसमें बजटरी बजट को पास करना, उसके बाद पोस्ट बजटरी कंट्रोल है पार्लियामेंट के पास। पांचवा जो, चौथा जो फंक्शन है वो है कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने का फंक्शन। ये काफ़ी यूनिक चीज़ है क्योंकि यूएस में कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड करने के लिए आपको एक कॉन्स्टिट्यूशनल कन्वेंशन की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन हमारे यहाँ पर पार्लियामेंट के पास लेजिस्लेटिव और कॉन्स्टिट्यूएंट दोनों पावर्स हैं, तो एक अलग से बॉडी की हमें ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जुडिशियल फंक्शन है कि जैसे कि प्रेसिडेंट का इंपीचमेंट है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जजेस का इंपीचमेंट है, और इलेक्टोरल पावर्स, प्रेसिडेंट को इलेक्ट करना, वाइस प्रेसिडेंट को इलेक्ट करना, स्पीकर डिप्टी स्पीकर को इलेक्ट करना। अब हम देखते हैं कि ये कमिटीज़ का ओरिजिन क्यों हुआ, इसका पीछे पर्पस क्या है PARLIAMENTARY COMMITTEES का। तो पार्लियामेंट एज ए बॉडी काफ़ी लार्ज है, 545 मेंबर्स लोकसभा में हैं, उसी तरह 245 मेंबर्स राज्यसभा में हैं, और पार्लियामेंट अपने सेशंस के थ्रू अपना बिजनेस प्रोसीड करती है। पूरे साल में 3 सेशन होते हैं, तो विंटर सेशन है, बजट सेशन है, मानसून सेशन है। अब पार्लियामेंट जब मिलती है तो काफ़ी वर्कलोड उसके ऊपर है, क्योंकि एडमिनिस्ट्रेशन भी काफ़ी हद तक बढ़ गई है, उसके बाद काफ़ी कॉम्प्लेक्स वर्किंग हो गई है, ठीक है, तो एक्सपर्टीज भी चाहिए, अकाउंटेबिलिटी वगैरह के फंक्शंस में, लेजिस्लेशन में भी एक्सपर्टीज चाहिए फ्रेम करने के लिए। तो ये PARLIAMENTARY COMMITTEES एक तरीके से वर्कलोड जो है रिड्यूस कर देती हैं पार्लियामेंट का। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट फंक्शन है अगर पार्लियामेंट की, अगर, अगर उसका टाइम और रिसोर्सेज अगर दोनों सेव हो जाते हैं कमिटीज़ के थ्रू, तो पार्लियामेंट अपना जो ऑर्डिनरी पर्पज है लेजिस्लेशन का, डिस्कशन का, डिबेट का, वो पूरा कर सकती है।
सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ और क्या है इन कमिटीज़ की कि पार्लियामेंट के पास वो एक्सपर्टीज नहीं है कि वो अपना इतना टाइम डिवोट कर सके रिपोर्ट्स को एग्जामिन करने में, रिकमेंडेशंस को एग्जामिन करने में, विटनेसेस को बुलाकर उनकी व्यूज़ लेने में किसी भी टॉपिक के ऊपर। तो ये अकाउंटेबिलिटी भी इंश्योर करने में हेल्प करते हैं एग्जीक्यूटिव की लेजिस्लेचर की तरफ। अब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में इनका क्या मेंशन है। अब कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन करता है PARLIAMENTARY COMMITTEES को काफ़ी प्लेसेस पे, लेकिन कोई एक सिंगल आर्टिकल मैं कहूँ कि एक सिंगल आर्टिकल PARLIAMENTARY COMMITTEES के लिए है तो ऐसा कोई प्रोविजन नहीं है। PARLIAMENTARY COMMITTEES जो है अलग-अलग जगह पे कॉन्स्टिट्यूशन उनको मेंशन करता है, कोई स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं है उनके टेन्योर के बारे में, उनके फंक्शंस वगैरह के बारे में। वो पार्लियामेंट खुद भी डिसाइड कर सकती है ओवर द टाइम, जैसे कि कोई भी अडेप्टेशन है, कोई चेंजेस हैं फंक्शनिंग में। अब हम देखते हैं कि PARLIAMENTARY COMMITTEES के लिए क्या प्री कंडीशंस हैं, कौन सी कमिटीज ऐसी हैं जो PARLIAMENTARY COMMITTEES कहलाती हैं। ये PARLIAMENTARY COMMITTEES वो होती हैं जिनको अपॉइंट करते हैं या सेल इलेक्ट होती हैं स्पीकर या चेयरमैन के थ्रू। अब जब अपॉइंट करने की बात आएगी तो स्पीकर या चेयरमैन अपने रेस्पेक्टिव हाउसेज में उनको अपॉइंट करेंगे। बात आती है इलेक्ट करने की तो मेंबर्स जो है उनको इलेक्ट करेंगे रेस्पेक्टिव हाउसेज में, चाहे वो लोकसभा हो या राज्यसभा। दूसरी बात है कि ये जो कमिटीज हैं ये स्पीकर और चेयरमैन की एडवाइस के अंदर काम करती हैं, यानी कि स्पीकर और चेयरमैन जो है उनके अंडर ये काम करती है और उनको अपनी रिपोर्ट ये सबमिट करेंगी। और चौथी चीज़ क्या है कि ये सेक्रेटेरिएट असिस्टेंस जो है लोकसभा और राज्यसभा इन कमिटीज़ को प्रोवाइड करती हैं। अब बात आ जाती है कि ये, ये तो PARLIAMENTARY COMMITTEES के लिए प्री कंडीशंस हैं कि PARLIAMENTARY COMMITTEES अगर होनी है तो ये चार कंडीशन उसको सेटिस्फाई करनी पड़ेंगी। अब ये PARLIAMENTARY COMMITTEES होती कितने तरह की हैं? तो PARLIAMENTARY COMMITTEES जो है दो तरीके की होती हैं, एक तो स्टैंडिंग कमिटीज होती हैं और दूसरी एडहॉक कमिटीज होती हैं। स्टैंडिंग कमिटीज जो कि परमानेंट है, हर साल इलेक्ट होती हैं और एक साल का उनका टेन्योर होता है। उसी तरीके से दूसरी कमिटीज जो है वो एडहॉक कमिटीज होती हैं, ये टेम्परेरी हैं, किसी स्पेसिफिक सब्जेक्ट के ऊपर बना दिया, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि एक टेम्परेरी कमेटी बनानी है मुझे बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट बिल के ऊपर कोई स्पेसिफिक कमेटी बना दी तो वो एडहॉक कमेटी है एक तरीके से, क्योंकि वो जब अपनी रिपोर्ट सबमिट कर देगी किसी भी हाउस को तो उसका पर्पस खत्म हो जाता है और वो डिसबैंड कर दी जाती है।
अब स्टैंडिंग कमिटीज के अंदर छह टाइप्स हैं। अब कमिटीज बहुत सारी हैं, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ ही कमिटीज जो हैं इसमें इंपॉर्टेंट है, हम उनके ऊपर ही ज़्यादा फोकस रखेंगे, बाकी का सब हम इंट्रोडक्शन वगैरह उनको थोड़ा समझ लेंगे कि स्टैंडिंग कमिटीज एडहॉक कमिटीज में क्या फ़र्क है, क्या फंक्शन वगैरह है, क्योंकि ये कमिटीज जो हैं इनमें सबसे इंपॉर्टेंट होती है फाइनेंशियल कमिटी, जो कि public accounts committee, estimates committee और कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स। ये पोस्ट बजटरी कंट्रोल में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम देखेंगे कि कैसे ये फाइनेंशियल कंट्रोल इंश्योर करती हैं पार्लियामेंट का एग्जीक्यूटिव के ऊपर, अकाउंटेबिलिटी कैसे इंश्योर की जाती है इन कमिटीज़ के थ्रू। दूसरा जो मैं कहूँगा वो departmental standing committees, originally constitution के अंदर मेंशन नहीं है, लेकिन एज ए वर्कलोड को रिड्यूस करने के लिए और एडमिनिस्ट्रेशन इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, इतनी कॉम्प्लेक्स हो गई है और रिसोर्सेज नहीं है, टाइम नहीं है डिस्कस करने का लोकसभा के पास, राज्यसभा के पास, तो ये डिपार्टमेंटल स्टैंडिंग कमिटीज़ जो हैं ये कुछ पर्टिकुलर इश्यूज जो हैं जैसे कि बिल्स वगैरह को एग्जामिन करती हैं और उस टाइम में पार्लियामेंट अपना नॉर्मल जो लेजिस्लेटिव और डिबेट वाला फंक्शन जो है कंप्लीट कर सकती है। तीसरी जो कमेटी है वो इंक्वायरी कमेटी होती है। इंक्वायरी कमिटीज में है कि पिटिशंस के ऊपर एक कमेटी होती है, हम डिटेल में पढ़ेंगे, अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन है कमिटीज के बारे में। एक प्रिविलेज कमेटी है और एथिक्स की कमेटी है। ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है अपने आप में कि एथिक्स कमेटी क्या रोल प्ले करती होगी, कमेटी ऑन प्रिविलेजेस क्या है, लेकिन फिर भी थोड़ा डिटेल में पढ़ लेंगे इनको। चौथी जो स्टैंडिंग कमिटीज होती हैं वो कुछ स्क्रूटिनाइज और कंट्रोल करती हैं। तो जैसे कि ये कमेटी है गवर्नमेंट अश्योरेंसेज के ऊपर, सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन के ऊपर, committee on paper laid on table, committee on the welfare of S C and S Ts, committee on the empowerment of women, और एक जॉइंट कमेटी होती है ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के ऊपर। फिफ्थ प्लेस पे जैसे कि हम कुछ डे टू डे काम करते हैं तो उसी तरीके से पार्लियामेंट में भी कुछ डे टू डे बिजनेस होता है जिसको कंडक्ट करने के लिए कुछ कमिटीज़ की हेल्प ली जाती है। जैसे कि बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है, आपकी कमेटी है प्राइवेट मेंबर्स के बिल और रेजोल्यूशन के ऊपर, पढ़ेंगे प्राइवेट मेंबर्स बिल्स क्या होते हैं, रेजोल्यूशन क्या होते हैं। रूल्स कमेटी है और कमेटी है मेंबर्स की एब्सेंस के ऊपर हाउस की सीटिंग से। उसके बाद छठे नंबर पे जो कमेटी स्टैंडिंग कमेटी में आती है वो है house keeping committee. House keeping का पर्पस पूरा करती है ये। हाउस कीपिंग कैसे कि जनरल पर्पस कमेटी है जो कि किसी भी कमेटी के अंदर जो फंक्शन नहीं है वो जनरल पर्पस कमेटी के अंदर आ जाएगा ऑटोमेटिकली। हाउस कमेटी है, लाइब्रेरी कमेटी है और एक जॉइंट कमेटी है सैलरीज और मेंबर्स के अलाउंसेस के ऊपर। थोड़ा इंट्रोडक्शन है, बाद में थोड़ा और डिटेल करेंगे इसको।
अब हमने कहा था कि PARLIAMENTARY COMMITTEES जो है स्टैंडिंग होती हैं कुछ और कुछ एडहॉक कमिटीज होती हैं। स्टैंडिंग कमिटीज परमानेंट है, एडहॉक कमिटीज जो है टेम्परेरी पर्पज के लिए बनाई जाती हैं। अब एडहॉक कमिटीज में क्या है कि दो कैटेगरीज हम उसमें पढ़ सकते हैं, और जैसे कि इंक्वायरी है और एडवाइजरी कमेटी। इंक्वायरी कमिटीज जो है वो इंक्वायर करती हैं किसी सब्जेक्ट के ऊपर और अपनी रिपोर्ट जो है रेस्पेक्टिव हाउस को सबमिट करती हैं, यानी कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर को सबमिट करेंगी। दूसरी बात है एडवाइजरी कमेटी। एडवाइजरी कमेटी जो है ये किसी भी हाउस में बनाई जा सकती है। जब ये सिंगल हाउस इसको बनाता है तो इसको हम बोल देते हैं सेलेक्ट कमेटी। जब दोनों हाउस इसको मिलके बनाते हैं तो इसको हम बोल देते हैं joint committee of both the houses. किसी भी पर्टिकुलर बिल के ऊपर ये बनाई जा सकती हैं एडवाइजरी कमिटीज। अब इनके फंक्शंस देख लेते हैं, क्या फंक्शन होते हैं। तो ये क्या करती हैं कि कुछ बिल्स को, स्पेसिफिक बिल जो इनको रेफर किए जाते हैं उसको क्या करेंगी, कंसिडर करेंगी और उनके ऊपर रिपोर्ट बना के प्रिजाइडिंग ऑफिसर को सबमिट करेंगी। दूसरी बात है कि इन कमिटीज की खास चीज क्या है कि पार्लियामेंट एज ए बॉडी तो किसी एक्सपर्ट को इनवाइट नहीं कर सकती, लेकिन ये कमिटीज जो है ये एक्सपर्ट बॉडीज और इंडिविजुअल्स को इनवाइट करती हैं। फॉर एग्जाम्पल आरबीआई के गवर्नर को, डेप्टी गवर्नर को इनवाइट किया, कैग को इनवाइट किया, अटॉर्नी जनरल को इनवाइट किया, सीवीसी या सीआईसी को इनवाइट किया, उनके स्पेसिफिक किसी इश्यू पे उनका विटनेसेस या एविडेंस लेने के लिए या उनसे किसी तरह की राय लेने के लिए, या किसी मेडिकल प्रोफेशनल को इनवाइट किया किसी मेडिकल बिल के ऊपर एडवाइस लेने के लिए। अभी जैसे कि कुछ कमिटीज जो है, दो कमिटीज जो प्रेजेंट पे वर्किंग है एडहॉक कमिटीज में, वो है कि एक जेपीसी है, यानी कि जॉइंट PARLIAMENTARY कमेटी है, पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल 2019, और दूसरी जो जेपीसी है वो है फाइनेंशियल रेजोल्यूशन और डिपॉजिट इंश्योरेंस बिल 2017। तो ये कुछ मैंने दो एग्जाम्पल पिकअप किए हैं आपको समझाने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए कि इस तरह की एडहॉक कमिटीज में ये एडवाइजरी कमिटीज आती हैं। अभी ये दो कमिटीज फॉर एग्जांपल मैंने एक्सप्लेन की हैं, काफ़ी तरह की और भी कमिटीज हैं इसके अंदर। नेक्स्ट जो है हम थोड़ा डिटेल में पढ़ेंगे कि इंपॉर्टेंट जो PARLIAMENTARY COMMITTEES वगैरह हैं उनको। तो इंपॉर्टेंट कमिटीज़ को आप थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। स्टैंडिंग कमेटी से स्टार्ट करेंगे। तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, मैंने बताया था कि public accounts committee, estimate committee और committee on public sector undertakings, ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट कमेटी हैं। हमारा जो मेन फोकस है इन कमिटीज़ के ऊपर ही रहेगा, लेकिन बाकी को इग्नोर नहीं करेंगे क्योंकि क्वेश्चन कभी भी कहीं से भी बन के आ सकता है। हम जैसे क्वेश्चंस को भी साथ-साथ में देखेंगे इसमें कि क्वेश्चन जो है लास्ट ईयर जो यूपीएससी ने अपने प्रीलिम्स एग्जाम में पूछे हैं, तो थोड़ा इवेल्युएट करेंगे कि क्या हमारी अंडरस्टैंडिंग से वो क्वेश्चन सोल्व किए जा सकते हैं।
तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी एक फाइनेंशियल कमेटी है और ओरिजिन जो है इसका 1921 में, प्री इंडिपेंडेंस पीरियड में, यानी कि इसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट जो 1919 के अंदर इसको क्रिएट किया गया था और ये पहली बार एग्जिस्टेंस में है 1921 में। अब एक फैक्चुअल भी कुछ चीज़ें हैं इनके कमिटीज़ के अंदर कि इनके मेंबर्स कितने होते हैं, तो एग्जाम के पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसमें 22 मेंबर्स हैं, लोकसभा से 15 मेंबर होते हैं, राज्यसभा से 7 मेंबर होते हैं। तो अब हमेशा एक चीज़ आप ऑब्जर्व करोगे कि लोकसभा के जो मेंबर्स होते हैं वो राज्यसभा से हमेशा ही ज़्यादा होते हैं किसी भी कमेटी में, क्योंकि लोकसभा स्ट्रेंथ वाइज भी राज्यसभा से ज़्यादा है। 545 जो है लोकसभा की स्ट्रेंथ है इस समय, वहीं राज्यसभा की स्ट्रेंथ जो है 245 है। तो as a common rule Lok Sabha का भी रिप्रेजेंटेशन इन कमिटीज़ में ज़्यादा होता है। तो अब मैंने कहा था कि ये स्टैंडिंग कमिटीज़ जो होती हैं ये परमानेंट है, हर साल इनका इलेक्शन होता है, एक साल का टेन्योर है। अब इनको इलेक्ट कौन करता है? इनके मेंबर्स को एमपीज इलेक्ट करते हैं अपने बीच में से ही। कैसे? अब उसके लिए एक स्पेशल टेक्निक यूज होती है यहां पर, proportional representation by the means of single transferable vote. यही टेक्निक जो है यूज होती है प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में भी। तो प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में क्या है कि एक बैलेट है, उस बैलेट में तीन लोग हैं, जो तीन कैंडिडेट हैं, जिनमें से एक कैंडिडेट सेलेक्ट होना है। तो आप उन तीनों को ही एक नंबरिंग देंगे कि फर्स्ट मेरी प्रेफरेंस ये पर्सन है, सेकंड प्रेफरेंस ये पर्सन है, थर्ड पर्सन ये पर्सन है। तो ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन में क्या होता है कि अगर कोई पर्सन जो फर्स्ट जिसको प्रेफरेंस मिली है, ठीक है, तो उनके वोट काउंट किए जाते हैं। अगर वो कुछ पर्टिकुलर कोटा को फुलफिल कर देते हैं तो वो इलेक्ट हो जाते हैं, अगर वो कोटा को फुलफिल नहीं कर पाते तो ये सेकंड काउंटिंग स्टार्ट होती है। तो ऐसे करते करते आपको एंड में एक कैंडिडेट मिल जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, वोट आपका ट्रांसफरेबल होता है। थोड़ा proportional representation by the means of single transferable vote, इसको थोड़ा और डिस्कशन में पढ़ेंगे जब प्रेसिडेंट का चैप्टर हम उठाएंगे। तो अभी सिर्फ इंट्रोडक्शन के पार्ट से मैंने एक्सप्लेन किया है, थोड़ा डीपली एक्सप्लेन करूंगा उस टाइम पर। तीसरी जो इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि मेंबर्स या मिनिस्टर्स जो होते हैं वो इन कमिटीज के मेंबर नहीं होते। अरे ये क्या हो गया, मिनिस्टर्स मेंबर नहीं होते?
अब ये तो कॉमन सेंस की बात है कि कमिटी लेजिस्लेचर की है, मिनिस्टर्स तो एग्जीक्यूटिव में आते हैं, तो सिंपल सी बात है ना, मेंबर्स तो नहीं हो सकते इस चीज़ के। तो अकाउंटेबिलिटी कैसे इंश्योर करोगे आप? अगर मिनिस्टर अगर मेंबर होने लग गए तो लेजिस्लेचर कैसे इंश्योर करेगा अकाउंटेबिलिटी एग्जीक्यूटिव की? तो इसीलिए सिंपल होता है कि मिनिस्टर इनके मेंबर नहीं हो सकते। और कोई पर्सन है, मेंबर है पार्लियामेंट का, अगर वो मिनिस्टर बाद में बन जाता है तो क्या करेंगे? अगर वो मेंबर नहीं रहेगा फिर कमेटी का उसके बाद, अगर वो मिनिस्टर बन जाते हैं तो। उसके बाद चेयरमैन कौन होता है इस कमेटी का? तो यहाँ पर एक बड़ा ही यूनिक चीज़ जो आपको देखने को मिलेगी और आजकल यूजुअली होता नहीं है। तो 1967 से एक कन्वेंशन सी डेवलप हो गई है कि अपोजिशन के पार्टी के पर्सन को चेयरपर्सन बनाया जाता है इस कमेटी का, अपोजिशन मेंबर। अब कन्वेंशन क्या होती है? कन्वेंशन वो चीज़ें होती हैं जो कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन नहीं है, लेकिन फिर भी वाइडली प्रैक्टिस्ड है। जैसे कि कोई गवर्नमेंट अगर कोई मनी बिल को पास करवाने में गवर्नमेंट अगर फेल हो जाती है तो उसको रिजाइन कर देना चाहिए, ये एक तरह की कन्वेंशन है। तो उस तरीके से काफ़ी सारी कन्वेंशन जो है वो हम फॉलो करते हैं पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट में। इनको भी काफ़ी डिटेल में देखेंगे जब पार्लियामेंट के इश्यूज या प्रेसिडेंट के टाइम पर प्रेसिडेंशियल पावर्स के अंदर एग्जामिन करेंगे थोड़ा डीप में। अभी इनके फंक्शंस को स्टडी कर लेते हैं पार्लियामेंट्री अकाउंट्स कमेटी के। ये पीएसी जो है ये कैग की जो ऑडिट रिपोर्ट है उसको एग्जामिन करती है। अब कैग जो है वो तीन ऑडिट रिपोर्ट देता है पार्लियामेंट को, सबमिट करता है। Audit report on finance account, audit report on appropriation account और ऑडिट रिपोर्ट होगी एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग के ऊपर। तो ये पार्लियामेंट्री कमिटी यानी कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इस कैग की जो ऑडिट रिपोर्ट है उनको एग्जामिन करती है इन डिटेल और फिर अपनी रिकमेंडेशंस जो है वो हाउसेस के सामने रखती है। दूसरी चीज़ क्या है कि ये कमेटी जो है एग्जामिन करती है पब्लिक एक्सपेंडिचर को, यानी कि किसी भी तरह की स्कीम या प्रोग्राम पे कोई एक्सपेंडिचर अगर हो रहा है तो उसको एग्जामिन करेगी लीगल पॉइंट ऑफ व्यू से, फॉर्मल पॉइंट ऑफ व्यू से और इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से।
इकोनॉमिक पॉइंट ऑफ व्यू से जब ये एग्जामिन करेगी, विजडम के पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जामिन किया जाएगा, तो ये कमेटी पॉइंट आउट कर सकती है कि कहाँ पर वेस्ट हुआ है पैसे का, लॉस हुआ है, वहाँ पर इनएफिशिएंट तरीके से उसको खर्च किया गया है, ऑप्टिमाइजेशन नहीं हुआ एक्सपेंडिचर का, तो उन इश्यूज को ये पॉइंट आउट कर सकती है। तो ऐसे में काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है इस कमेटी की रिपोर्ट। और जब ये सारे काम ये कमेटी करती है तो ऐसे में कैग जो है इसकी एक गाइड भी है, फ्रेंड भी है और फिलोसोफर भी है। These words are mentioned as usual in the constitution. So एक क्वेश्चन भी बन सकता है कि which body, which constitutional body acts as the guide, friend and the philosopher of the Public Accounts Committee while examining the, the audit reports. So ऐसे में हम एग्जाम्पल जो हमने समझा है उससे कैग जो है हमारा आंसर उससे पॉइंट आउट कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो कमेटी है वो तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बाद फाइनेंशियल कमेटी में दूसरी इंपॉर्टेंट कमेटी आती है एस्टिमेट कमेटी। एस्टिमेट कमेटी का ओरिजिन में 1921 में, उसमें चेक करना है, अच्छा पेन, तो 1921 में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की तरह इसका भी ओरिजिन हुआ as a standing financial committee. तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में 22 मेंबर थे, यहाँ पर इसमें 30 मेंबर हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि एस्टिमेट कमेटी के बारे में कि सारे जो मेंबर हैं वो लोकसभा से हैं, राज्यसभा का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं होता इस कमेटी के अंदर। और दूसरी चीज़ क्या है कि ये लार्जेस्ट कमेटी है पार्लियामेंट की। तो ये एक यूपीएससी का प्रीलिम्स का क्वेश्चन है 2014 में। तो which one of the following is the largest committee of the parliament. तो जैसे हम डिटेल में पढ़ रहे हैं, हम आराम से इस क्वेश्चन को एग्जामिन कर सकते हैं कि आंसर भी दे सकते हैं कि कमेटी ऑन एस्टिमेट्स का 30 मेंबर होते हैं और वो सबसे लार्जेस्ट कमेटी है पार्लियामेंट की। अब इलेक्शन, इलेक्शन मेंबर्स जो हैं वो अपने आप में से कुछ मेंबर्स को इलेक्ट करेंगे, वही सेम मेथड के through proportional representation by the means of single transferable vote. इनका टेन्योर भी एक साल का है। और सेम थिंग लास्ट कमेटी के जैसे कि मिनिस्टर्स मेंबर नहीं होंगे, एग्जीक्यूटिव का कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं होगा लेजिस्लेचर में। चेयरपर्सन कौन होता है इसका? तो चेयरपर्सन जो है यूजुअली इसको स्पीकर अपॉइंट करता है रूलिंग पार्टी से। PARLIAMENTARY ACCOUNTS COMMITTEE का जो चेयरपर्सन था उसको एज ए कन्वेंशन हमने बात की थी कि अपोजिशन का मेंबर को चेयरपर्सन बनाया जाता है। यहाँ पर स्पीकर चूज़ करेंगे और वो रूलिंग पार्टी से होगा एस्टिमेट कमेटी में। अब फ़ंक्शंस को एग्जामिन कर लेते हैं जरा एक बार। फ़ंक्शंस में क्या है कि ये कमेटी एग्जामिन करेगी एस्टिमेट्स को। अब एस्टिमेट कहाँ पर है? बजट के अंदर जो भी एस्टिमेट इंक्लूड किए जाते हैं, चाहे वो रिवेन्यू के हों, चाहे एक्सपेंडिचर के हों, उनको ये कमेटी एग्जामिन करेगी। दूसरा इसका फ़ंक्शन है कि किसी भी तरह के पब्लिक एक्सपेंडिचर में ये एडवाइस कर सकती है कि इकोनॉमी हम कैसे अचीव कर सकते हैं, एफिशिएंसी कैसे अचीव कर सकते हैं, कोई ऑल्टरनेटिव पॉलिसी भी सुझा सकती है। तीसरी चीज़ क्या है कि ये सजेस्ट करेगी किस वे में एस्टिमेट जो है पार्लियामेंट के सामने प्रेजेंट किए जाएँगे। चौथी चीज़ क्या है कि इस कमेटी के बारे में, इस कमेटी के बारे में नहीं, बाकी सभी स्टैंडिंग कमिटीज़ के बारे में ये चीज़ लागू होती है कि ये कमेटी अपना एग्जामिनेशन पूरे साल तक करती रहेगी। पार्लियामेंट का सेशन भले ही तीन बार होगा, वो साल में 100 से 120 दिन तक उसका सेशन होता है, लेकिन ये कमेटी जो है पूरे साल अपना काम करती रहेगी। लेकिन जैसे ये कमिटीज़ अपना काम स्टार्ट करती है बजट सेशन में और ये एग्जामिन करना स्टार्ट करेगी एस्टिमेट्स को, डिमांड फॉर ग्रांट्स। अब ये डिमांड फॉर ग्रांट्स क्या होती है? डिमांड फॉर ग्रांट हर कोई मिनिस्ट्री अपनी एक डिमांड रखती है और बजट में, ताकि वो पार्लियामेंट उसको अप्रूव कर दिया और उतना फंड उसको मिल जाए वो अपनी स्कीम्स और वेलफेयर पे खर्च करने के लिए। तो वो डिमांड फॉर ग्रांट हर मिनिस्ट्री की अलग होती हैं और वो अलग ही लोकसभा में उनके ऊपर वोटिंग होती है और वो पास की जाती हैं। तो ये उन डिमांड फॉर ग्रांट को ये कमेटी एग्जामिन करेगी, लेकिन जब ये एग्जामिन कर ही रही होगी तो लोकसभा उनको पास कर सकती है बगैर इस कमेटी की रिपोर्ट के। तो ये इन कमिटीज़ की एक लिमिटेशन है कि इनकी जो रिकमेंडेशंस होती हैं वो एडवाइजरी हैं, बाइंडिंग नहीं होती। उसी तरीके से जब नेक्स्ट एक इंपॉर्टेंट कमेटी है फाइनेंशियल कमिटीज़ में से, वो है पब्लिक अंडरटेकिंग्स के ऊपर। इस कमेटी का ओरिजिन 1964 का है। ये कृष्णा मेनन कमेटी थी एक, उसने रिकमेंड किया था कि पब्लिक अंडरटेकिंग्स के ऊपर एक स्टैंडिंग फाइनेंशियल कमेटी होनी चाहिए। इसमें भी 22 मेंबर्स हैं, लोकसभा से 15, राज्यसभा से 7। इलेक्शन भी सेम है, proportional representation by the means of single transferable vote. Tenure भी एक साल का है। मेंबर्स अपने बीच में से ही मेंबर्स को सेलेक्ट करते हैं। एक मेथड जो ये प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन यूज होता है, इसमें क्या होता है कि सभी पार्टीज को थोड़ा रिप्रेजेंटेशन मिल जाता है। ऐसा नहीं है कि कोई पार्टी जिसके 10 मेंबर हैं या 20 मेंबर हैं उनको रिप्रेजेंटेशन नहीं मिलता होगा। इस मेथड के थ्रू उनको रिप्रेजेंटेशन इन कमिटीज में मिल जाता है। चेयरपर्सन इस कमेटी का, तो वो स्पीकर चूज करते हैं उसको लोकसभा के मेंबर्स में से।
अब आ जाते हैं फ़ंक्शंस के ऊपर। तो ये जो पब्लिक अंडरटेकिंग्स अपने सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है कि ये कमेटी जो है पब्लिक अंडरटेकिंग्स के साथ डील करती है। तो ये कमेटी एग्जामिन करती है इन पब्लिक अंडरटेकिंग्स की रिपोर्ट को और इनके अकाउंट्स को। दूसरी चीज़ कि कि ये पब्लिक जो अंडरटेकिंग है वो साउंड बिज़नेस your management principles पे रन की जा रही है कि नहीं की जा रही, क्या वो लॉस में जा रही है, लॉस में जा रही है तो उसके रीजंस क्या हैं। तीसरा, कोई भी फ़ंक्शन जो कि उसको कमेटी को स्पीकर असाइन करेंगे वो ये एग्जामिन करेगी। अब ये कमेटी जो है ये कैग की जो रिपोर्ट आती है ऑडिट रिपोर्ट पब्लिक अंडरटेकिंग्स के ऊपर, ये उसको एग्जामिन करेगी। ये पर्पस जो है ये कमेटी पूरा करती है। ऑडिट रिपोर्ट ऑन फाइनेंस के ऊपर, audit report on appropriation account, वो काम है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का। ये जो ऑडिट रिपोर्ट जो पब्लिक अंडरटेकिंग की होती है कैग की, उसको ये पब्लिक अंडरटेकिंग वाली कमेटी जो है एग्जामिन करेगी। अब ये तीन इंपॉर्टेंट कमिटीज हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इन कमिटीज की कुछ लिमिटेशंस हैं। अब लिमिटेशंस भी हैं लेकिन कुछ बेनिफिट्स भी हैं, इसीलिए ये इंडिपेंडेंस के मोर देन सेवेंटी ईयर्स के बाद भी ये फंक्शन कर रही हैं। अब लिमिटेशंस पहले डिस्कस करेंगे, फिर इनके बेनिफिट्स को थोड़ा डिस्कस करेंगे। लिमिटेशंस में पहले आता है कि इनकी रिकमेंडेशन जो होती है ना एडवाइजरी होती हैं, बाइंडिंग नहीं होती, पार्लियामेंट उनको एक्सेप्ट करे ना करे। दूसरा है इनका जो काम जो होता है वो थोड़ा पोस्टमार्टम टाइप का है, मतलब जब एक्सपेंडिचर ऑलरेडी हो चुका हो, खर्चा जब पूरा हो चुका हो, उसके बाद ये उसको एग्जामिन करती है कि खर्चा ठीक से हुआ है कि नहीं हुआ, एक्सपेंडिचर जो है वो with in rules and regulation के अंदर खर्च किया गया है कि नहीं खर्च किया गया, वो अथॉरिटी ने ही खर्च किया गया ना जिसको ये एक्सपेंडिचर असाइन हुआ था। तीसरी चीज़ क्या है कि ये डे टू डे जो एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर्स हैं उसको उनको इंटरवीन नहीं करेगी ये, क्योंकि वो मिनिस्ट्रियल मैटर्स हैं और ये मिनिस्ट्रियल मैटर्स में इनका इंटरफेरेंस नहीं होता है। चौथी चीज़ क्या है कि पॉलिसी इश्यूज के साथ कंसर्न नहीं है ये। पॉलिसी इश्यूज के साथ क्योंकि मिनिस्ट्रीज कंसर्न है, मिनिस्ट्रीज का काम है, मिनिस्ट्रीज जो मिनिस्टर हैं वो अकाउंटेबल हैं पार्लियामेंट की तरफ, अपनी मिनिस्ट्री को लेके जवाबदेह होते हैं हर तरीके से। तो ये कमिटीज़ जो होती हैं इनमें सभी पार्टीज़ का रिप्रेजेंटेशन होता है, लेकिन ये पॉलिसीज़ के साथ इनका लेना देना नहीं है। अपनी रिकमेंडेशन दे सकती है मिनिस्ट्री, उसको माने ना माने वो उनके पास राइट है अपना। उसके बाद ये टेक्निकल मैटर्स जो हैं अब टेक्निकल मैटर्स जैसे कि कोई थर्मल पावर प्लांट है, उसको एग्जामिन करना, कोई कोल माइन है, उसको एग्जामिन करना है, वहाँ पर कई सारे टेक्निकल इश्यूज होते हैं। एमपीज जो हैं वो थोड़े जनरलिस्ट टाइप के होते हैं। तो उसमें क्या है कि टेक्निकल नॉलेज जो है वहाँ पर नहीं होती है मेंबर्स को। और टेक्निकल नॉलेज नहीं है तो टेक्निकल एक्सपर्टीज अवेलेबल नहीं है। तो कमिटीज़ जो है थोड़ी रिपोर्ट जो है इनकी कंप्लीट नहीं हो पाती। वो टेक्निकल व्यूज़ जो है इंक्लूड नहीं हो पाते। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट एक चीज़ क्या है इन कमिटीज़ के साथ कि ये एक्सपर्ट्स को इनवाइट कर सकती हैं। तो मेंबर्स भले ही अपनी नॉलेज की वजह से थोड़ा लिमिटेड फ़ंक्शन कर पाते हो, लेकिन वो एक्सपर्ट्स को बुला के और उनके व्यूज़ और विटनेसेस उनके एविडेंस जो है वो इंक्लूड कर सकते हैं रिपोर्ट्स में और टेक्निकल मैटर्स को भी एग्जामिन कर पाती हैं उसके बाद। इनके बेनिफिट्स क्या हैं? लिमिटेशंस तो हमने अंडरस्टैंड कर ली कि एडवाइजरी है, पोस्टमार्टम का काम करती हैं, पॉलिसी इशू और डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन का काम नहीं है। लेकिन बेनिफिट्स ये है कि एमपीज जो कि रूलिंग पार्टी के साथ कंसर्न नहीं है, अब उनका कंट्रीब्यूशन कैसे इंश्योर किया जाए, वो क्या काम करेंगे? मान लिया कि क्वेश्चन आवर में क्वेश्चन पूछना, अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी से रिलेटेड इश्यूज को उठाना, लेकिन PARLIAMENTARY की पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स को समझना, इन कमिटीज़ की प्रोसीडिंग को समझना, गवर्नमेंटल वर्किंग को समझना, तो वो लोग इनमें पार्टिसिपेशन करके उसको समझ सकते हैं, उनकी फंक्शनिंग को समझ सकते हैं। दूसरा चीज़ क्या है कि बेनिफिट में सभी पार्टीज़ को रिप्रेजेंटेशन मिलता है। कोई पार्टी ऐसी नहीं है कि रिप्रेजेंटेशन उसको नहीं मिला हो। यूजुअली जब भी 10-20 मेंबर हैं तो उसमें आपको रिप्रेजेंटेशन इस मेथड के थ्रू मिल ही जाता है। तीसरी चीज़ क्या है कि मेंबर्स जब पार्लियामेंट की ये कमिटीज़ की जो मीटिंग होती हैं ये कॉन्फिडेंशियल होती हैं, बिहाइंड क्लोज डोर्स होती हैं ये, वहाँ पर कोई पब्लिक व्यू नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर रो डाटा जो है वो पेश किया जाता है, विटनेसेस अपने व्यूज़ सामने रखते हैं इन कमिटीज़ के मेंबर्स के सामने, तो वो पब्लिक नहीं किया जाता। तो मेंबर्स जो होते हैं यहाँ पर अपनी पार्टी लाइन को क्रॉस करके भी कुछ मैटर्स में कंसेंसस अचीव करते हैं वो, तो ये काफ़ी बड़ा बेनिफिट है इन कमिटीज़ का। कोऑपरेशन बहुत ज़्यादा है, कोऑर्डिनेशन बहुत अच्छा है इन कमिटीज़ के थ्रू। हम इवेल्युएट करेंगे तो अंडरस्टैंड भी करेंगे कि एक रिपोर्ट के अकॉर्डिंग ये जो कमिटीज़ की जो फंक्शनिंग है काफ़ी यूनैनिमस है, तो मीटिंग्स में अपोजिट व्यूज़ या फिर नेगेटिव व्यूज़ काफ़ी कम होते हैं। अब उसके बाद सेकंड जो हमने स्टार्ट की थी कि डिपार्टमेंटल रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटीज़ हैं।
अब डिपार्टमेंटल रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटीज जो है एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर तो कोई मेंशन नहीं था, लेकिन 1993 में रूल्स कमेटी ने रिकमेंड किया कि ऐसी कुछ स्टैंडिंग कमेटी बनाई जाए जो कि कुछ स्पेसिफिक फ़ंक्शन परफॉर्म कर सकें। हम इनके फ़ंक्शंस को पढ़ेंगे, थोड़ा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं पहले। कुल मिला के ये 24 कमिटीज होती हैं और ये 24 कमिटी सभी मिनिस्ट्री को कवर कर लेती हैं। मिनिस्ट्रीज उनके डिपार्टमेंट्स भी हैं, उनको कवर कर लेती हैं। इनमें से जो आठ कमेटी होती हैं, जैसे कि कॉमर्स, होम अफेयर्स, एचआरडी है, इंडस्ट्री है, साइंस एंड टेक है, ट्रांसपोर्ट है, हेल्थ का है, पर्सोनल, इन कमिटीज़ को सर्विस करते हैं राज्यसभा का सेक्रेटेरिएट। उसी तरीके से 16 कमिटी जो लोकसभा के अंदर है, external affairs, IT, defence, energy, finance वगैरह, फ़ूड, इसको लोकसभा का सेक्रेटेरिएट इसको सर्विस प्रोवाइड करता है। हर स्टैंडिंग कमेटी में 31 मेंबर होते हैं। अब पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, दूसरी हमने पढ़ी कि पब्लिक अंडरटेकिंग्स के ऊपर कमेटी, तीसरी एस्टिमेट कमेटी। उनके मेंबर्स में थोड़ा फ़र्क था, किसी में 22 मेंबर थे, किसी में 30 मेंबर थे। तो अब स्टैंडिंग कमिटीज़ की जो है मेंबरशिप फिक्स है कि उनमें 21 मेंबर जो है लोकसभा के होंगे, 10 राज्यसभा के होंगे। वो टेन्योर इनका एक साल का होता है। अब इनके मेंबर्स को कैसे इलेक्ट किया जाता है या अपॉइंट किया जाता है? तो मेंबर्स को अपॉइंट करता है स्पीकर या चेयरमैन। सॉरी फॉर that कि नॉमिनेट करता है स्पीकर और चेयरमैन, क्योंकि ये इलेक्टेड नहीं होते ये लोग। और मिनिस्टर्स जैसे स्टैंडिंग कमिटीज़ के मेंबर नहीं हो सकते थे, उसी तरीके से मिनिस्टर इनके डिपार्टमेंट स्टैंडिंग कमेटी के मेंबर नहीं हो सकते। अब जरा देख लेते हैं कि फ़ंक्शंस क्या परफॉर्म करती हैं डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी। ये डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी का काम स्टार्ट हो जाता है जैसे ही बजट प्रेजेंट होता है। बजट प्रेजेंट होने के बाद पार्लियामेंट कुछ दिन की रिसेस पे चली जाती है। उस समय के अंदर ये जो डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी है, ये मिनिस्ट्रीज की जो डिमांड फॉर ग्रांट है उनको एग्जामिन करती हैं और अपनी रिपोर्ट तैयार करती हैं। जब पार्लियामेंट उस रिसेस के बाद दोबारा से कन्वीन होती है तो ये अपनी रिपोर्ट उन रेस्पेक्टिव हाउसेस के सामने प्रेजेंट करेंगी। दूसरा, बिल्स को कंसिडर करेंगी कंसर्न मिनिस्ट्री के। मान लिया कोई डिफेंस या कोई हेल्थ से रिलेटेड, जैसे कि नेशनल मेडिकल कमीशन, का जैसे बिल था तो उसमें कंसर्न मिनिस्ट्री जो है, यानी कि हेल्थ वाले जो डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी है, वो उसके पास गया, उसने उसको कंसिडर किया डिटेल में क्लोज बाय क्लोज और अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट की पार्लियामेंट के सामने। तीसरी चीज़ क्या है कि मिनिस्ट्रीज की एनुअल रिपोर्ट जो है, हर मिनिस्ट्री एक अपनी एनुअल रिपोर्ट प्रेजेंट करती है पार्लियामेंट को, और ये कमिटीज जो है उसको एग्जामिन करती हैं, क्या अचीवमेंट्स हैं, क्या टारगेट पूरे हुए हैं, क्या टारगेट जो है पूरे नहीं हो पाए इस साल में। चौथा क्या है कि ये कुछ national basic long term policy documents present होते हैं पार्लियामेंट के सामने मिनिस्ट्रीज के थ्रू, उनको ये कंसिडर करती हैं। लेकिन बात क्या है कि इनकी रिकमेंडेशन भी एडवाइजरी है, बाइंडिंग नहीं है पार्लियामेंट के ऊपर। अब बाइंडिंग नहीं है, एडवाइजरी रिकमेंडेशंस हैं, लेकिन जब ये कमिटीज एग्जामिन करती हैं तो काफ़ी डिटेल्ड में उस इशू को एग्जामिन करती हैं, काफ़ी बार इनकी रिकमेंडेशन एक्सेप्ट भी की जाती हैं, इसीलिए इन कमिटीज़ को क्रिएट किया गया था क्या कि काफ़ी डिटेल्ड में इन डेप्थ एग्जामिनेशन कर सके एक पर्टिकुलर बिल का। तो अब देख लेते हैं ज़रा इनकी मेरिट्स, बेनिफिट्स क्या हैं डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटीज़ के। तो काफ़ी फ्लेक्सिबल प्रोसीजर अडॉप्ट करती हैं ये कमिटीज़ लोकसभा के कंपैरिजन में। लोकसभा में तो जैसे कि रूल्स ऑफ प्रोसीजर होते हैं अपने हाउसेज के, ठीक है, और कंडक्ट ऑफ बिजनेस रूल होते हैं, उनके अकॉर्डिंग वहाँ पर प्रोसीडिंग कंडक्ट होती हैं। लेकिन यहाँ पर थोड़ी फंक्शनिंग जो है फ्लेक्सिबल होती है, एक्सपर्ट्स को, बॉडीज़ को इनवाइट कर सकते हैं, उनके व्यूज़ लिए जा सकते हैं, रिपोर्ट्स को कंसिडर कर सकते हैं इन डिटेल में, डेप्थ में। तो दूसरी चीज़ क्या है कि जब पार्लियामेंट का जो कंट्रोल है एग्जीक्यूटिव के ऊपर, वो काफ़ी इन डेप्थ होता है, क्लोज होता है, डिटेल्ड होता है इन कमिटीज़ की हेल्प से, क्योंकि ये आपकी डिमांड फॉर ग्रांट को एग्जामिन कर रही हैं, कंसर्न बिल्स को एग्जामिन कर रही हैं, इनकी आपकी अकाउंटेबिलिटी जो है एग्जीक्यूटिव की लेजिस्लेचर की तरफ इंश्योर करती हैं। तीसरी चीज़ क्या है कि ये जब डिमांड फॉर ग्रांट को ये कंसिडर कर रही हैं तो ये अपनी रिकमेंडेशन देती हैं कि किस तरह हम इकोनॉमी और एफिशिएंसी अचीव कर सकते हैं पब्लिक एक्सपेंडिचर में, खर्चा कम किया जा सकता है किसी भी तरह की स्कीम और प्रोग्राम में, किसी तरह की पॉलिसी में। दूसरी चीज़ क्या है कि जब ये कमिटीज़ एडवाइस करती हैं ऑल्टरनेट पॉलिसी या एफिशिएंसी के लिए एडवाइस करती हैं, तो कोई ऑल्टरनेट पॉलिसी भी दे सकती हैं। तो नेक्स्ट टाइम से मिनिस्ट्री क्या होती है, थोड़ी ज़्यादा केयरफुल रहती है कि हम एक्सपेंडिचर उतना ही, डिमांड फॉर ग्रांट उतनी ही बनाएं जितना कि हमारे को ज़रूरत है, और थोड़ा एफिशिएंसी अचीव करने की कोशिश करें पब्लिक एक्सपेंडिचर में। तो एक पॉजिटिव फंक्शन है। एक्सपर्ट ओपिनियन को यूज़ कर सकती हैं अपनी रिपोर्ट बनाने के लिए।
मेडिकल सेक्टर हो गया, बायोटेक्नोलॉजी का सेक्टर हो गया, एक्सपर्ट्स हो गए किसी भी अदर फ़ील्ड से, न्यूक्लियर एनर्जी के फ़ील्ड से, उनको इनवाइट कर सकती हैं, उनके व्यूज़ को अपनी रिपोर्ट बनाने में इंक्लूड कर सकती हैं। अब चौथा, पांचवा जो सबसे इंपॉर्टेंट फ़ंक्शन है कि पार्टी बायसनेस यहाँ पर इन कमिटीज़ में नहीं होती। तो पार्टी बायसनेस नहीं है तो आप इंडिपेंडेंटली अपने व्यूज़ जो हैं वो इन कमिटीज़ के सामने प्रेजेंट कर सकते हो। ऑटोनोमस फंक्शनिंग है एक तरीके से। मेंबर्स जो हैं यहाँ पर किसी भी तरह की बाइंडिंग में नहीं होते पार्टी की। रिपोर्ट बनाने में आप अपने व्यूज़ फ्रीली एक्सप्रेस कर सकते हो यहाँ पर। तो पार्टी बायसनेस नहीं होती, इम्पार्शियल तरीके से कमेटी उस बिल को या डिमांड फॉर ग्रांट को या फिर एनुअल रिपोर्ट को एग्जामिन करेंगी। लिमिटेशंस लिमिटेशंस ये है कि डे टू डे जो मैटर होते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के, उनके साथ इनका लेना देना नहीं होता। और दूसरी चीज़ क्या है कि जो बाकी जो मिनिस्ट्रीज जो मैटर कंसिडर कर लेती हैं, वो इन डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटीज़ के अंदर नहीं आती जो चीज़ें। यानी कि जो मिनिस्ट्री कुछ चीज़ें हैंडल कर सकती है, वो डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमेटी के पास कंसिडर करने के लिए नहीं आएँगी। हालाँकि ये एनुअल रिपोर्ट को ज़रूर एग्जामिन कर सकती हैं। अब नेक्स्ट जो है, वो है हमारी इंक्वायरी कमेटी। कमेटी जो कि इंक्वायर करती हैं। इंक्वायरी कमेटी में क्या है कि तीन तरह की कमेटी है। कमेटी है पिटिशंस के ऊपर, प्रिविलेजेस के ऊपर और एथिक्स कमेटी है। पिटिशंस के ऊपर जो कमेटी है, इसका फ़ंक्शन ये है कि कोई भी तरह की पिटिशन लगती है किसी भी तरह के बिल के ऊपर या कोई पब्लिक इंपॉर्टेंस का मैटर है तो उसको ये कमेटी एग्जामिन करती है पिटिशन को। कोई भी इंडिविजुअल या एसोसिएशन इस तरह की पिटिशन सबमिट कर सकता है दोनों हाउसेस के सामने और ये कमिटीज उसको एग्जामिन करेंगी। लेकिन आप पिटिशन किस चीज़ के ऊपर सबमिट कर सकते हो? सिर्फ़ यूनियन सब्जेक्ट के ऊपर ही, जो कि यूनियन लिस्ट के अंदर आते हैं। तीसरा चीज़ क्या है कि ये दोनों हाउसेज में ऐसी कमेटी होती हैं, तो यानी कि लोकसभा में भी पिटिशंस के ऊपर कमेटी और राज्यसभा में भी है। लोकसभा में इसमें पंद्रह मेंबर होते हैं, राज्यसभा में दस मेंबर होते हैं। फ़ंक्शंस थोड़ा याद रखना ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मेंबरशिप थोड़ा वराई करती जाएगी तो इतना फैक्चुअल डाटा याद रखना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। प्रिविलेजेस की बात करते हैं तो कमेटी जो प्रिविलेजेस के ऊपर है, काफ़ी टाइम हम न्यूज़पेपर में रिपोर्ट देखते हैं कि प्रिविलेज नोटिस इशू कर दिया to that particular member of the parliament. तो ये जो कमेटी है ये एग्जामिन करती है कि ब्रीच हुआ है क्या किसी प्रिविलेज का, मेंबर का या हाउस का। अब हम पार्लियामेंट के ऊपर जब चैप्टर आएगा तो उसमें डिटेल में पढ़ेंगे कि मेंबर्स के प्रिविलेजेस क्या है, हाउस के प्रिविलेजेस क्या है, ब्रीच ऑफ़ प्रिविलेजेस क्या होता है। तो मतलब कोई स्पेशल राइट जो हाउस के पास है या स्पेशल राइट जो मेंबर के पास है, तो क्या वो ब्रीच हुआ है उसका किसी मेंबर की स्पीच के थ्रू या किसी पर्टिकुलर एक्शंस के थ्रू। दोनों हाउसेज में ये कमेटी होती है।
और रिप्रेजेंटेशन वही सेम है, लोकसभा के पंद्रह मेंबर, राज्यसभा के दस मेंबर। अब एथिक्स कमेटी एथिक्स कमेटी जो है वो एथिकल इश्यूज़ को एग्जामिन करती है। एथिकल इशू मींस एथिक्स होता क्या है usually? Ethics in simple word means की societal views of right and wrong, क्योंकि सोसाइटी के हिसाब से क्या गलत है क्या सही है वो सिंपल लैंग्वेज में हम उसको एथिक्स बोल देते हैं। तो एथिक्स कमेटी जो है वो एग्जामिन करेगी कोई मिसकंडक्ट किसी भी तरह के मेंबर्स का, यानी कि जो लोकसभा और राज्यसभा के मेंबर्स हैं उनका मिसकंडक्ट को एग्जामिन करना और अप्रोप्रिएट एक्शन रिकमेंड करना। अब जब एथिक्स कमेटी मिसकंडक्ट को एग्जामिन कर रही है तो यानी कि वो डिसिप्लिन और डेकोरम मेंटेन कर सकती है हाउस में एथिकल इश्यूज को एग्जामिन करके। एथिक्स कमेटी जो है वो दोनों हाउसेज में है, राज्यसभा में 1997 से है और लोकसभा में 2000 से एग्जिस्ट करती है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि राज्यसभा में जो एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट है वो मेंबर्स के लिए 2005 से एग्जिस्ट करता है, लेकिन अभी तक लोकसभा में ऐसा कोई कोड ऑफ कंडक्ट नहीं है मेंबर्स के लिए। अभी बात चल रही है कि ऐसा कोई कोड ऑफ कंडक्ट जो है फ्रेम करना पड़ेगा मेंबर्स के लिए, क्योंकि काफ़ी टाइम PARLIAMENTARY बिहेवियर जो है वो मेंबर्स क्रॉस कर देते हैं, उसको कोड ऑफ कंडक्ट ब्रेक हो जाता है ऐसे टाइम पर। तो कोड ऑफ कंडक्ट एक रूल ऑफ रूल्स और रेगुलेशन होते हैं जो कि आपको किसी के कंडक्ट को प्रॉपर तरीके से लिमिट करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि कोड ऑफ कंडक्ट है ऑल इंडिया सर्विसेज के लिए, कोड ऑफ कंडक्ट है किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में, तो वो आपको फोर्स करते हैं कि आप एक प्रॉपर तरीके से वहाँ पर उन रूल्स के अकॉर्डिंग वहाँ पर बिहेव करोगे। अब नेक्स्ट जो है वो हमारी कमिटीज आती हैं जो कि स्क्रूटिनाइज और कंट्रोल करती हैं। ये स्क्रूटिनाइज और कंट्रोल करने में जैसे कि कमिटी है गवर्नमेंट अश्योरेंस पे, ये कमिटी एग्जामिन करती है जैसे कि कोई प्रॉमिस किया या कोई अश्योरेंस दिया किसी मिनिस्टर ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे, यानी कि floor of the house means Lok Sabha में या फिर राज्यसभा में सदन में मौजूद होते हुए उन्होंने वहाँ पर कोई प्रॉमिस या अश्योरेंस दिया कि मैं ये काम ऐसे पूरा करेंगे मेरी मिनिस्ट्री। और ये तो ये गवर्नमेंट अश्योरेंसेस कमेटी है, ये एग्जामिन करती है कि आपने किस हद तक अपने प्रॉमिस और अश्योरेंस को पूरा किया। उन्नीस सौ तिरपन से इसकी फंक्शनिंग चलती आ रही है। लोकसभा में पंद्रह और राज्यसभा में दस मेंबर हैं। इतना ही समझना ज़रूरी है इन कमिटीज़ को, ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैं ज़्यादा और एक्सप्लेन कर नहीं रहा हूँ। अब आता है कमिटी सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन के ऊपर।
ये कमेटी जो होती है सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन के ऊपर, ये एग्जामिन करती है और फिर अपनी रिपोर्ट देती है कि जो डेलीगेटेड पावर है, यानी कि पार्लियामेंट के पास कुछ पावर है, वो डेलीगेट करके उन्होंने प्रेसिडेंट को दे दी या एग्जीक्यूटिव को ट्रांसफ़र की हैं कुछ पावर्स, तो क्या वो प्रॉपरली एक्सरसाइज हो पा रही हैं? तो दोनों हाउसेज में पंद्रह मेंबर होते हैं इस कमेटी के। ये भी 1953 से फंक्शन कर रही है। अब आता है कि कमेटी एक होती है कि जो पेपर्स को एग्जामिन करती है जो कि हाउस की टेबल पे या हाउस की फ्लोर पर रखे जाते हैं। तो मिनिस्टर्स कुछ पेपर्स को वहाँ पर रखते हैं मिनिस्ट्री से या किसी भी इशू से रिलेटेड, तो ये एग्जामिन करती हैं कि क्या वो कॉन्स्टिट्यूशन से या फिर रूल्स वगैरह से कंप्लाई करते हैं कि नहीं करते हैं। लोकसभा में इसके पंद्रह मेंबर हैं और राज्यसभा में दस मेंबर हैं। अब एक कमेटी है कि <clears throat> S C S T के वेलफेयर के ऊपर, ये जॉइंट कमेटी है दोनों हाउसेस की, और इसमें कुल मिला के तीस मेंबर होते हैं, जिसमें लोकसभा में बीस और राज्यसभा में दस मेंबर। ये जो कमेटी होती है ये एग्जामिन करती है, कंसिडर करती है किसकी रिपोर्ट को, नेशनल कमीशन की, शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब की, और अपनी रिपोर्ट फिर पार्लियामेंट के सामने प्रेजेंट करती है। दूसरी चीज़ है कि ये एग्जामिन करती है कि क्या कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल सेफगार्ड जो है अवेलेबल हैं और उनकी फंक्शनिंग को एग्जामिन करती है कि एस सी एस टी के वेलफेयर के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल और बाकी जो लीगल सेफगार्ड है उनकी प्रॉपर वर्किंग हो रही है नहीं हो रही, उनके ऊपर अपनी रिपोर्ट प्रेजेंट करना पार्लियामेंट को। उसी तरीके से एक कमेटी होती है वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर। वुमेन एम्पावरमेंट पे जो कमेटी है वो भी एक जॉइंट कमेटी होती है हाउस की, 1997 में क्रिएट हुई थी। जैसे एस सी एस टी के ऊपर कमेटी थी वो national commission on scheduled caste and scheduled tribe की जो रिपोर्ट है उसको एग्जामिन करती हैं, उसी तरीके से वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर जो कमेटी है वो नेशनल कमीशन ऑन वुमेन की रिपोर्ट को एग्जामिन करती हैं और अपनी रिकमेंडेशन जो है फॉरवर्ड करती हैं पार्लियामेंट को। अब इसके अलावा ये कमेटी एग्जामिन करती है कि गवर्नमेंट ने क्या मेजर्स लिए वुमेन्स की इक्वालिटी और डिग्निटी को इंश्योर करने के लिए, उनको एग्जामिन करना। एक जॉइंट कमेटी होती है on the office of profit. ये कमेटी एग्जामिन करती है कि जो भी committee union government, state government और यूनियन टेरिटरी गवर्नमेंट ने बनाई है और वहाँ जो पर्सन इस कमेटी की मेंबर्स हैं तो क्या वो डिस्क्वालीफाइड है एक एमपी बनने के लिए? क्योंकि एक एमपी बनने के लिए एक क्वालिफिकेशंस के अंदर ये डिस्क्वालिफिकेशंस के अंदर एक प्रोविज़न है कि he should not hold any office of the profit under the union state और द लोकल गवर्नमेंट. तो इसलिए इस प्रोविज़न को इंश्योर करने के लिए एक कमेटी देखती है कि जो मेंबर्स इस तरह की ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कमेटी को प्रिजाइड कर रहे हैं या उसके मेंबर्स हैं, तो वो ऑटोमेटिकली वो एमपी बनने के लिए वो डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं, वो इलेक्शंस नहीं कंडक्ट कर सकते, मतलब लड़ नहीं सकते हैं किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शंस को, क्योंकि वो डिस्क्वालीफाइड है उस प्रोसेस के लिए। अब नेक्स्ट जो है हमारा वो है day to day business committee, जो डे टू डे फंक्शनिंग के साथ रिलेटेड है, जैसे कि बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है। बिजनेस एडवाइजरी कमेटी में या तो स्पीकर लोकसभा में, चेयरमैन जो है राज्यसभा में, वो इसके चेयरपर्सन होते हैं अपने रेस्पेक्टिव हाउसेज में। ये जो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी है ये हाउस का टाइम टेबल डिसाइड करती है, किस टाइम पे क्या डिस्कशन होनी है, कौन सा लॉ प्रेजेंट होना है, किस लॉ पे कितनी डिबेट होनी है, डिमांड फॉर ग्रांट्स को कितने टाइम के लिए कंसिडर करना है, तो उसके लिए टाइम अलोकेट करना, प्राइवेट मेंबर बिल्स किस दिन प्रेजेंट किए जाने हैं, कितने टाइम तक उन पर डिस्कशन होनी है, तो इस तरह के एजेंडा के ऊपर ये टाइम अलोकेट करती है। अब <clears throat> हमारी नेक्स्ट जो कमेटी है वो है committee on private members bills and resolutions. Special committee है लोकसभा की, क्योंकि इस कमेटी का जो फंक्शन राज्यसभा में है वो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी ही परफॉर्म कर लेती है, तो इसलिए अलग से कमेटी की जरूरत नहीं है राज्यसभा में। ये जो है कमेटी क्लासीफाई करती है बिल्स को और उनके डिस्कशन के लिए थोड़ा टाइम एलोकेट करती है कि प्राइवेट मेंबर बिल इस पर्टिकुलर डे को प्रेजेंट किए जाएंगे, इतना उसके ऊपर डिस्कशन होगा। अब प्राइवेट मेंबर बिल क्या होते हैं? प्राइवेट मेंबर बिल कोई भी बिल जो कि एक मिनिस्टर के अलावा अगर कोई मेंबर कोई बिल लोकसभा या राज्यसभा के सामने अगर इंट्रोड्यूस करता है तो वो प्राइवेट मेंबर बिल कहलाता है। Next is rules committee. अब ये रूल्स कमेटी जो है ये देखती है कि जो दोनों हाउसेस के अपने कुछ रूल्स ऑफ प्रोसीजर होते हैं, कंडक्ट ऑफ बिजनेस रूल्स होते हैं, तो ये उसको एग्जामिन करती है। ठीक है, एग्जामिन किया, कंसिडर किया, कुछ नेसेसरी चेंजेस करना है, अमेंडमेंट करना है, एडिशन करना है उनके अंदर, तो ये रिकमेंड कर देती है उसके। और स्पीकर और चेयरमैन जो है वो इसके चेयरपर्सन होते हैं इस कमेटी के।
नेक्स्ट जो day to day business committee में है फोर्थ, वो है committee on member absence during the house sittings. अब हाउस की सीटिंग्स जो है साल में सेशंस के हिसाब से होती हैं। तीन सेशन है, बजट सेशन, मॉनसून सेशन और विंटर सेशन। अब इन सेशंस में अगर किसी एमपी को कोई लीव चाहिए तो वो इस तरह की लीव एप्लीकेशंस को ये कमेटी कंसिडर करती है। दूसरी बात है कि कोई मेंबर है, अगर वो बगैर लीव लिए अगर पार्लियामेंट की सीटिंग से एबसेंट है साठ दिन के लिए, तो उस तरह के केसेस को भी एग्जामिन करती हैं, अप्रोप्रिएट एक्शन रिकमेंड करती हैं हाउस को। लोकसभा की एक स्पेशल कमेटी है ये और इसके पंद्रह मेंबर है, ठीक है। तो ये तो होगी हमारी day to day business committee. अब आती है हाउस कीपिंग कमेटी या service committee. General purpose committee है पहली, तो इसमें मैटर जो कि कोई और कमेटी कंसिडर नहीं करेगी वो जनरल पर्पस कमेटी के अंदर आ जाता है। स्पीकर और चेयरमैन जो है इनके एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन होते हैं, लेकिन जो इसके मेंबर्स हैं उसका थोड़ा रिप्रेजेंटेशन इस केस में अलग है। वो कैसे कि जो डिप्टी स्पीकर और डिप्टी चेयरमैन लोकसभा और राज्यसभा, इसके अलावा जो पैनल होता है एक चेयरपर्सन का लोकसभा में, जब स्पीकर और डिप्टी स्पीकर दोनों प्रेजेंट नहीं होते तो ये पैनल में से कोई एक पर्सन जो है वो हाउस की प्रोसीडिंग को कंडक्ट करता है। उसी तरीके से एक पैनल होता है वाइस चेयरपर्सन का राज्यसभा में दस लोगों का, ये दोनों जगह ही दस दस लोगों का पैनल है कि इन दोनों की एब्सेंस में हाउस की प्रोसीडिंग को ये लोग कंडक्ट करेंगे। इसके अलावा जो चेयरपर्सन होते हैं डिपार्टमेंट रिलेटेड स्टैंडिंग कमिटीज़ के, वो भी इनके मेंबर्स होते हैं। Next is house committee. House committee जो है वो डील करती है कि एमपीज की कोई हाउसिंग की रिक्वायरमेंट्स के साथ, क्योंकि पार्लियामेंट के जब सेशन होते हैं तो वो दिल्ली में काफ़ी टाइम तक रुकते हैं। यहाँ पर एमपीज के हॉस्टल्स हैं, हॉस्टल्स के अलावा उनको अकोमोडेशन फैसिलिटी वगैरह, हाउसिंग फैसिलिटी अवेलेबल करवाना, किसी भी तरह की फूड फैसिलिटी, मेडिकल एड वगैरह उनको अवेलेबल कराना, दोनों हाउसेज में ये कमेटी प्रेजेंट है। नेक्स्ट है कि लाइब्रेरी कमेटी। तो एक पार्लियामेंट की अपनी एक लाइब्रेरी है, काफ़ी वॉस्ट है, काफ़ी यूनिक है, और ये जो लाइब्रेरी कमेटी है ये इस POLITY PARLIAMENTARY COMMITTEE को मेंटेन, पार्लियामेंट जो लाइब्रेरी है इसको मेंटेन करती है, मेंबर्स को असिस्ट करती है कि वो इस लाइब्रेरी की जो सर्विसेज हैं इसको यूटिलाइज कर सकें। दोनों हाउसेज की ये जॉइंट कमेटी है एक तरीके की, कुल मिला के नौ मेंबर्स हैं, लोकसभा के छः हैं, राज्यसभा के तीन मेंबर्स हैं। रिप्रेजेंटेशन यानी कि जो मेंबरशिप जो है ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, फंक्शन ज़्यादा ज़रूरी है। उसके अलावा एक हमारी जॉइंट कमेटी आती है सैलरीज के ऊपर, अलाउंसेज के ऊपर मेंबर्स के।
ये कमेटी जो है 1954 में कॉन्स्टिट्यूट हुई थी, जब ये सैलरी एंड अलाउंसेज एक्ट जो है एमपीज के लिए पास हुआ था। और ये रूल फ्रेम करती हैं इनके सैलरी और अलाउंसेज से रिलेटेड मेंबर्स, चाहे वो लोकसभा के हों चाहे वो राज्यसभा के हों। अदर कमिटीज़ तो हमने जैसे ये देखा था कि स्टैंडिंग कमेटी छः तरह की होती हैं, उनको एक एक करके अंडरस्टैंड किया हमने। और बाकी कमिटीज़ भी कुछ होती हैं पार्लियामेंट में, तो वो PARLIAMENTARY COMMITTEES नहीं होती, वो उनको हम कह सकते हैं कंसल्टेटिव कमेटी हैं। जैसे कंसल्टेटिव कमेटी क्या करती हैं, कंसल्टेटिव कमेटी जो है वो एक तरह की इनफॉर्मल डिस्कशन अलाउ करती हैं मेंबर्स के बीच में और मिनिस्टर्स के बीच में। अब इनकी जो मेंबरशिप होती है वो वॉलेंट्री होती है, कोई भी मेंबर जो है वॉलेंट्री तरीके से जाके इस कमेटी को ज्वाइन कर सकता है। और इसमें मैक्सिमम थर्टी मेंबर्स होते हैं, मिनिमम दस मेंबर होते हैं। हर जनरल इलेक्शन के बाद ये जो कंसल्टेटिव कमिटीज़ हैं इसको दोबारा से रिकंस्टिट्यूट किया जाता है। अब कुछ कमेटी है जैसे कि इनफॉर्मल एक कंसल्टेटिव कमेटी है एमपीज़ की, ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, बस अंडरस्टैंडिंग के लिए बता रहा हूँ। हर रेलवे जोन के लिए एक इनफॉर्मल कंसल्टेटिव कमेटी होती है एमपीज़ की। कोई भी रेलवे का जोन है, उस रेलवे जोन में जितने एमपीज़ होते हैं वो इस कमेटी के मेंबर होते हैं, ठीक है। और ये कमेटी सिर्फ पार्लियामेंट के सेशन के टाइम पर ही काम करती है। अब ये तो मोस्टली हमने, मोस्टली नहीं कंप्लीटली सारी कमिटीज़ जो है हमने कवर कर ली, चाहे वो स्टैंडिंग है, एडहॉक है, या फिर ये कंसल्टेटिव और इनफॉर्मल कंसल्टेटिव कमिटीज़। तो कुछ रिफॉर्म्स वगैरह हमने इन PARLIAMENTARY COMMITTEES में देखेंगे कि क्या रिफॉर्म्स हो सकते हैं, कुछ सजेशंस वगैरह, क्योंकि हमने देखा इन कमिटीज़ की कुछ लिमिटेशंस भी हैं अपनी फंक्शनिंग में, तो क्या रिफॉर्म सजेस्ट कर सकते हैं। तो honourable vice president and ex officio chairman of the Rajya Sabha Shri Venkaiah Naidu ji ने अपना कोई लेक्चर डिलीवर किया था Arun Jaitley memorial lecture DU में, तो कुछ की पॉइंट्स उन्होंने मेंशन किए कि PARLIAMENTARY COMMITTEES में की वर्किंग को थोड़ा इम्प्रूव करने के लिए। उनमें इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि पार्लियामेंट के पास टाइम की कमी है, लेकिन PARLIAMENTARY COMMITTEES के पास टाइम की कमी नहीं है, वो तो पूरे साल अपना काम करती रहती हैं पार्लियामेंट में, लेकिन पार्लियामेंट के सेशन जो हैं वो तो लिमिटेड टाइम के लिए होते हैं। सेकेंड थिंग उन्होंने एडवाइस किया अपने लेक्चर में कि पार्लियामेंट जो है उसको यूटिलाइज करना चाहिए टाइम और रिसोर्सेज किसके, PARLIAMENTARY COMMITTEES के।
तीसरी चीज़ क्या है कि उन्होंने बोला कि PARLIAMENTARY COMMITTEES को एक एक्सपर्ट पैनल प्रोवाइड किए जाने चाहिए अलग से। एक्सपर्ट पैनल प्रोवाइड करने का आइडिया जो है वो ये कि ये कमिटीज़ एक्सपर्ट को इनवाइट करती हैं, इंडिविजुअल्स को भी और बॉडीज़ को भी, तो क्यों ना इनको एक्सपर्ट पैनल हम प्रोवाइड कर दें ताकि ये फॉर्मल तरीके से उनके एविडेंसेस वगैरह, विटनेस वगैरह जो भी लेना है, उनसे कुछ सजेशन लेना है, वो कंटिन्यूसली ले सकें। जो चौथा पॉइंट मेंशन हुआ उस स्पीच में वो ये था कि जो लेजिस्लेचर का पूरा लाइफ लाइन है, यानी कि पाँच साल के लिए अगर लेजिस्लेचर है तो पूरी लाइफ साइकिल को आप एग्जामिन करो ना, स्क्रूटिनाइज करो, या ना कि पूरे सिर्फ एक साल की जो उसकी फंक्शनिंग को स्क्रूटिनाइज कर रहे हो। उसके बाद इन्होंने एडवाइस किया कि ये कमिटीज़ का जो टेन्योर है ये भी बढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर पूरी लाइफ साइकिल को अगर एग्जामिन करना है तो कमिटी का टेन्योर भी बढ़ाना पड़ेगा। उसके बाद इंपॉर्टेंट चीज़ और क्या थी कि अगर हमें एमपीज़ का या मेंबर्स का एक्टिव पार्टिसिपेशन अगर इंश्योर करना है हाउस के अंदर, तो जो गवर्नमेंट होती है उसको एजेंडा पहले से ही पब्लिक कर देना चाहिए इन एडवांस सेशन से काफ़ी टाइम पहले, ताकि हर कोई उसको एजेंडा को अंडरस्टैंड कर सके, चाहे लेजिस्लेटिव एजेंडा हो चाहे और भी कोई प्रोग्राम हो गवर्नमेंट का जो कंटिन्यू करना चाहती है पार्लियामेंट के थ्रू, ताकि तो ये सारे जो रिफॉर्म्स और सजेशन है इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, थोड़ा इंप्रूवमेंट हो सकता है इन कमिटीज़ की फंक्शनिंग के अंदर। और ये पॉइंट जो है ये हम मेंशन कर सकते हैं अपने मेंस के आंसर को इम्प्रूव करने के लिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट है इस साल ये इशू मेंस के पर्सपेक्टिव से भी, नेक्स्ट ईयर भी, तो ये हम उसमें इंक्लूड कर सकते हैं अपने आंसर को थोड़ा और बेटर बनाने के लिए। अब काफ़ी टाइम से एक डिबेट चल रही है कि वर्चुअल मीटिंग इन कमिटीज़ की, PARLIAMENTARY COMMITTEES की होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। तो वर्चुअल मीटिंग की ज़रूरत पड़ी इस वजह से कि लॉकडाउन के बाद इन PARLIAMENTARY COMMITTEES की मीटिंग नहीं हो पा रही थी पार्लियामेंट कॉम्प्लेक्स में। तो ऐसे में लेजिस्लेचर जो है वो कैसे इंश्योर करेगा एग्जीक्यूटिव की अकाउंटेबिलिटी? तो पार्लियामेंट अगर सेशन में नहीं आ रही है तो पार्लियामेंट तो लिमिटेड टाइम के लिए भी आती है, वैसे साल में तीन सेशन में ही कुछ दिन के लिए पार्लियामेंट अपने सेशन में मिलती है, लेकिन ये कमिटीज़ तो पूरे साल मिलती है, इनकी फंक्शनिंग तो हमें कंटिन्यूसली इंश्योर करनी पड़ेगी। अब वो कैसे करेंगे जब फिजिकल डिस्टेंसिंग के रूल्स हैं, लॉकडाउन के रूल्स वगैरह हैं, तो उस टाइम पर। तो प्रेजेंटली तो रूल ये है कि जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर हैं हाउसेज के, उनमें ये है कि वर्चुअल मीटिंग जो है होल्ड करना या फिर उसके थ्रू एविडेंस कलेक्ट करना ऑफिशियल या नॉन ऑफिशियल विटनेसेस के थ्रू किसी भी सब्जेक्ट पे, तो उसके लिए कोई प्रोविज़न नहीं है अभी।
किसी भी दोनों हाउसेज के रूल्स में। अब दूसरी चीज़ क्या है कि अब अगर ऐसा प्रोविज़न नहीं है तो कैसे इंट्रोड्यूस कर सकते हैं उसको? तो उसमें रूल्स में कुछ अमेंडमेंट करना पड़ेगा। तो पहले ये अमेंडमेंट करेगी रूल्स कमेटी। रूल्स कमेटी फिर उसके बाद रिकमेंड करेगी पार्लियामेंट को। पार्लियामेंट उसको उन रूल्स को क्लियर कर देगी और फिर ये प्रोविज़न जो है फोर्स में आ जाएँगे। तो उस टाइम के बाद से वर्चुअल मीटिंग भी पॉसिबल हो पाएँगी इन कमिटीज़ की। अब तीसरी चीज़ क्या है? कॉन्फिडेंशियलिटी क्लोज अब हमने पहले भी पढ़ा था कि यहाँ पर जो भी रिपोर्ट वगैरह प्रेजेंट की जाती हैं, जो भी विटनेस या एविडेंस वगैरह यहाँ पर आते हैं, या फिर काफ़ी रो डाटा यहाँ पर प्रेजेंट होता है तो उसके लिए कॉन्फिडेंशियलिटी क्लोज है कि वो पब्लिक नहीं होना चाहिए। लेकिन उसके कुछ बेनिफिट भी है कि जब वो कॉन्फिडेंशियलिटी मेंटेन की जाती है इन कमिटीज़ की मीटिंग की तो एमपीज जो है अपनी पार्टी लाइन को क्रॉस करके भी अपने रिफॉर्म्स और सजेशन जो है रिकमेंड करते हैं। और इन कमिटीज़ को इम्पार्शियल फंक्शनिंग जो है इंश्योर होती है इस तरह के क्लोजेस के थ्रू। बट इसकी कुछ लिमिटेशन भी है कॉन्फिडेंशियलिटी क्लोज की। जैसे कि ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी कैसे मेंटेन करोगे अगर कॉन्फिडेंशियलिटी का क्लोज अगर कंटिन्यू रहेगा तो। अब हम ज़रा देखते हैं कि बेनिफिट्स क्या है इन वर्चुअल मीटिंग के। अगर हम इन फ्यूचर अगर ये वर्चुअल मीटिंग अलाउ हो जाती हैं तो क्या बेनिफिट है? तो गवर्नमेंट का एक्शन जो है पेंडेमिक के टाइम पे भी इसका इवेल्युएशन हो पाएगा। इवन दो अगर लॉकडाउन रूल्स अगर कंटिन्यू कर रहे हैं और मूवमेंट के ऊपर रेस्ट्रिक्शंस हैं, फ़िज़िकल डिस्टेंसिंग के रूल्स अगर लागू हैं, तो उस टाइम पर भी ये गवर्नमेंट के जो यानी कि एग्जीक्यूटिव के एक्शंस को ये कमिटीज़ जो है इवेल्युएट कर सकती हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि फंड की सेविंग भी होगी, एक्सपेंडिचर कम होगा क्योंकि एमपीज़ को ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा। उनके जो प्रोविजंस हैं फ़ूड से रिलेटेड, हाउसिंग से रिलेटेड, मेडिकल वगैरह से रिलेटेड, तो उसके ऊपर काफ़ी सेविंग कर सकते हैं हम। तीसरी चीज़ क्या है कि ये अलाउ करेगा इन कमिटीज़ को वर्चुअल मीटिंग में क्या है कि जो लोग फिजिकली प्रेजेंट नहीं हो सकते इन कमिटीज़ के सामने, वो वर्चुअल तौर पे प्रेजेंट हो सकते हैं शायद। तो wide range of stake holders का व्यू जो है इसमें हम ऑब्टेन कर पाएँगे। लेकिन कुछ चैलेंजेस हैं। चैलेंजेस क्या है कि एक तो अभी आपका कॉन्फिडेंशियलिटी वाला क्लोज है कि रिपोर्ट्स का या विटनेस वगैरह रो डाटा वगैरह जो प्रेजेंट हो रहा है उसको कॉन्फिडेंशियल रखना है, क्योंकि वो नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, सोवरेनिटी मेंटेन करने के लिए।
दूसरी चीज़ क्या है कि हमें कुछ प्रोटोकॉल सेट करने पड़ेंगे पार्टिसिपेशन के लिए। अगर वर्चुअली पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो उस टाइम पर रूम में कितने मेंबर्स प्रेजेंट हो सकते हैं, जो डाटा कनेक्शन होगा वो कितना सिक्योर है, तो वो चीज़ इंश्योर करनी पड़ेगी कि डाटा जो है वो सिक्योर हो, रोबस्ट हो। जो इंटरनेट फैसिलिटी के थ्रू जब हम कनेक्ट करेंगे तो वो भी इंश्योर करना पड़ेगा कि वो कंटिन्यूअस हो, उसमें कोई डिसरप्शन नहीं हो। तो एज एन एग्जांपल अभी एटलीस्ट पंद्रह कंट्रीज़ की जो PARLIAMENTARY COMMITTEES हैं वो ऑनलाइन काम कर रही हैं। तो जैसे कि एक एग्जांपल मैं देना चाहूँगा इस टाइम पर, एक जॉइंट कमेटी जो हमने रीड की थी सैलरी अलाउंसेस वगैरह के ऊपर, तो उसकी वर्चुअल मीटिंग हुई थी और इस वर्चुअल मीटिंग में इस कमेटी ने रिकमेंड किया था कि तीस परसेंट रिडक्शन होना चाहिए कॉन्स्टिट्यूएंसी और ऑफिस अलाउंसेस में मेंबर्स की। लेकिन ये कमेटी जो है ये सैलरी और अलाउंसेस जो एक्ट है 1954 का, उसका अकॉर्डिंग इसकी फंक्शनिंग गवर्न होती है, तो इस वजह से इस कमेटी की ऑनलाइन वर्किंग हो सकी थी। ठीक है, अब कंक्लूजन क्या कर सकते हैं? कंक्लूजन में यह है कि इम्पोर्टेंट तो है इन कमिटीज़ की फंक्शनिंग, और ये चीज़ हमारे को इस पॉइंट से देखने को और भी पता लगती है कि 80% जो रिकमेंडेशन होती है ना इन PARLIAMENTARY COMMITTEES की, वो गवर्नमेंट एक्सेप्ट कर लेती हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि एक परसेंट जो एक परसेंट से भी कम जो पार्लियामेंट्री रिपोर्ट है उनमें डिसेंटिंग नोट्स हैं, यानी कि मोस्टली जो ये रिपोर्ट्स हैं वो यूनैनिमस रिपोर्ट्स हैं मेंबर्स की। तीसरी चीज़ क्या है कि अब ये हम कंक्लूड कर सकते हैं अपने अपने मेंस में भी, जैसे कोई क्वेश्चन आता है तो उसको कंक्लूजन कैसे लिखा जाएगा, तो कंक्लूजन में ये आ सकता है कि भाई इंडिया एक लार्जेस्ट भी है और वाइब्रेंट डेमोक्रेसी भी है, और हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन इस वजह से और भी ज़्यादा बढ़ जाती है, और हमें इस टाइम पर इस रियलिटी को एम्ब्रेस करना ज़रूरी है कि इस तरह की जो हाइब्रिड वर्किंग है, जैसे कि यूके में पार्लियामेंट जो है उसकी प्रोसीडिंग जो है हाइब्रिड तरीके से चल रही है, कुछ मेंबर्स पार्लियामेंट में प्रेजेंट है लेकिन कुछ अपने होम से ही उस प्रोसीडिंग को कंटिन्यू कर रहे हैं। सबसे एंड में मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा कि जो ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी जो होती है वो हॉलमार्क होती है PARLIAMENTARY फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का। सबसे एक इंटरेस्टिंग चीज़ और चीज़ क्या है कि अकाउंटेबिलिटी ही वही वजह है कि हमने PARLIAMENTARY फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को चुना था प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के ऊपर। We preferred accountability over stability, so that we need to ensure कि वो ट्रांसपेरेंसी और अकाउंटेबिलिटी को हम फ्यूचर में और भी आगे लेके जाएँ।
तो ये जो हमारा लेक्चर था PARLIAMENTARY COMMITTEES के ऊपर, ये हमने पूरा इसको इंट्रोडक्शन से लेके इसकी फंक्शनिंग वगैरह, लिमिटेशंस वगैरह इसमें हमने एक्सप्लेन वगैरह की। दोनों प्रीलिम्स और मेंस और पॉइंट के पर्सपेक्टिव से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है और मेरे ख्याल से इसके बाद आप लोगों को किसी और स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक या इन चीज़ों को कंसल्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये जैसे कि एक 2018 का प्रीलिम्स का क्वेश्चन भी है कि with reference to the Parliament of India, which of the following PARLIAMENTARY COMMITTEES scrutinizes and reports to the House whether the powers to make regulations, rules, sub-rules, bylaws, etc. conferred by the Constitution or delegated by the Parliament are being properly exercised by the executive within the scope of such delegation. तो हम अपने प्रीवियस लेक्चर्स में कमेटी ऑन सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन के बारे में पढ़ते आए थे। एक बार ज़रा स्लाइड को पीछे लेके ज़रा देख लेते हैं। तो ये चीज़ examine and report whether delegated powers, that is the power to make laws, bylaws and regulation given by the Parliament और Constitution to executive are properly exercise by it. ये कमेटी ऑन सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन का काम होता है। क्वेश्चन को देख लेते हैं एक बार ज़रा वापस। आई थिंक इतनी सी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर इजीली इस क्वेश्चन को हम आंसर कर सकते हैं। ये कमेटी जो है सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन कमेटी है। उसी तरीके से ये प्रीलिम्स 2013 का क्वेश्चन है, पार्लियामेंट्री जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है उसके ऊपर। इसमें पहला पॉइंट कहता है कि consist of not more than 25 members of the Lok Sabha. सबसे पहली बात तो पीएसी में 22 मेंबर होते हैं, ठीक है। दूसरी बात उसमें लोकसभा के 15 मेंबर होते हैं, राज्यसभा के 7 मेंबर होते हैं। तो पहला पॉइंट तो गलत ही हो गया। दूसरी चीज क्या है कि ये बताता है कि स्क्रूटिनाइज करती है अप्रोप्रिएशन और फाइनेंस अकाउंट गवर्नमेंट के। हमने देखा भी था कि ये स्क्रूटिनाइज करती है जो अकाउंट्स होते हैं अप्रोप्रिएशन और फाइनेंस अकाउंट गवर्नमेंट के, और कैग की जो रिपोर्ट होती है ऑडिट रिपोर्ट फाइनेंस और अप्रोप्रिएशन अकाउंट के ऊपर। तो ये दोनों पॉइंट जो है करेक्ट है। तो ऐसे में हमारा आंसर जो है, यानी कि अगर which of the following statement आपको गिवन इज करेक्ट, तो करेक्ट देखनी है ना, करेक्ट में तो हमारी दो और तीन ही करेक्ट है खाली, तो फर्स्ट तो गलत है। तो कहने का मेरा मतलब इतना है कि ये PARLIAMENTARY COMMITTEES का जो चैप्टर है आपको इससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है और ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और ये जो ट्रायल्स सारा जो नोट्स वगैरह हैं ये लिंक के थ्रू मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। कोई भी आपका कमेंट हो, सजेशंस हो, वो आप अपने वीडियो के नीचे डाल सकते हैं, हम उसको एड्रेस करेंगे, ठीक है। थैंक यू, दोबारा मिलेंगे एक नए लेक्चर के साथ। Till then thank you very much.